मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है हर पहलू जिंदगी का इम्तिहान होता है डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिंदगी में लडने वालों के कदमों में जहान होता है दोस्तों आज है 10 सितंबर और देखेंगे आज के सारे करेंड अफेज साथ ही काफी सारे एक्स्टा फैक्ट भी एक्जाम पॉइंट भी से की जो काफी इंपोरेंट है तो पूरा वीडियो आप बहुत ध्यान से देखेंगे दोस्तों लास्ट में एक क्वेशन पूछेगो उसका एंसार आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है इस वीडियो की पीडिया फाइल वीडियो का डिस्क्रिप्सन बॉक्स में आपको लिंक की मिल जाएगो उस लिंक पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों मैं आनेकेडमी पर ही पढ़ाता हूँ तो आप आनेकेडमी एक लर्निंग के प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें online ainda point सच करके आप फॉलो कर सकते हैं नोटिफिकेस्ट नहीं मिलता ठीक है दोस्तों और वीडियो दी पसंद आयत प्लीज लाइक करके उतसा जरू बढ़ाईए उसे जादा जादा सेर करें दोस्तों के साथ ताकि उनकी भी हेल्प हो सके ठीक है चली स्टार्ट करते हैं आज करने फेस बहुत ध्यान से देखिए क काफी important question है पहला question दोस्तों RBI द्वारा जारी आगड़ों कुनसार GDP का चालू खाता घाटा कितने परिस्यत तक बढ़ा है दोस्तों यह question banking exam के लिए बहुत special है तो इसका right answer जागा दोस्तों option number C 2.4% देखे दोस्तों आपको बता देख आर भी आया नहीं भात्तिरी जर बैं कर अप्रेल जून की अबधी में भारत की जो सकल घरेल उत्पादेने GDP का चालू खाता घाटा एक चाउथाई बढ़कर 2.4% हो गया है ठीक कितने परसेंट हो गया है 2.4% दोस्तों यहां पर बात आरे GDP की तो GDP क्या होता इससे आपके मन में question चल लागा हो तुम आपको GDP के लाइन बता देता हूँ दोस्तो ध्याव में अब देखियो किसी देश की घरेलिू सीमा के अंतरगत एक वरक में उत्पाद सभी अंथीम बस्तूों और सेवाओं के मोद्रिक मूर्लिक को जो हो क्या चैते हैं आपकी ग्राइना प्रोड़क्ट एक बार आपको और बता देता हूं किसी भी देश की जैसे इंडिया हो गया घरेलू सीमा के अंतरगर ठीक है और एक वर्स में यानि एक यहरे मुत्पादिक सभी अंतिम बस्तूं और सेवाओं को जो मुद्रिक मूल है उसी को दोस्तों कहते हैं ग्रॉस डोमे चीक साथ जो दोस्तों रिजर्ब एंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी ठीक है इसके लाव दोस्तों यहाँ पर कोशन मनता है कि आरवी आई जो है तो किसकी अनुसाइब नाइट इस थी नाइन में और इसका जो मुख्याल है दोस्तों वो कहा है श्तीता है मुंबई म ठीक है और बता दे आपको का रवी आई जो प्रथम गवर्नर थे वो थे ओसवार निसमीत कौन थे और जो बरतमान में गवर्नर है और आपक्टर उर्जित पटेल है ठीक है तो यह सारे फैक्ट जो आपको बताता हूं यह आप अपने नोट्स में जरूर नोट किया करिए स साथ में इसको डेली रिवीजन जरूर किया करिए रिवीजन करते रहेंगे तो आपको चीज़ें कंठस्त हो जाएंगी याद हो जाएंगी कभी नहीं बूलेंगे और डेली आप मौनिंग में पांच बज़े टाइम निकाले करने फैस्की जरूर देखा करें क्योंकि आपक को अच्छी लागा करें दोस्तों प्लीज उत्सा बढ़ाने के लिए मोटिवेशन बढ़ाने के लिए सपोर्ट करने के लिए एक लाइक कर दिया करी दोस्तों आप लोग लाइक करने में कंजूसी करते हैं यदि मैं आपके लिए इतना वीडियो बनाते हूं तो आप लोग उद्घाटन हुआ है बैंगलूरू में ठीक है आपको बता दे कि आईश्मान भारत कॉल सेंटर अपचारी कुरूप से उद्घाटन आईश्मान भारत के जो CEO हैं डाक्टर इंदू भूशन द्वारा बैंगलूरू में किया गया है आपको बता दे कि एराश्ट्री कॉल इसके लाब आपको बता दे कि मेडी असिस्टेंड के सहयोग से 24 इंटू 7 कारेरत कावल सेंटर सुरुवात में अंग्रेजी और हिंदी में जानकारी साजा कर रहा है इसके लाब आपको बता दे कि बाद में 9 और छित्री भासां को जोड़ेगा और आपको बता दे कि अधिकारी साथ अलग अलग सिप्ट में कारे कर रहे हैं और हैदरावाद में एक और ऐसा कॉल सेंटर कारे रहत है ठीक यानि 24 घंटे और 7 दिन ये कारे रहता है अब दोस्तों यहाँ पर आईशमान भारत के बारे में आपको बता दे कि राश्टी स्वास सनक्षण योजना के बारे में नभी इंतम सामाजिक आर्थिक जाती जनगर्णा डेटा के नुसार दस 10.74 करोड गरीब बंचित परिवारों और शहरी सर्मकों के परिवारों को लगभग जो तो पहचान की गई है ठीक करनाटक की इसके राज़ानी है बेंगलूरू आपको बता दे दोस्तों की इस बरतमान में जो सीम करनाटक के वर्थ कुमार स्वामी और बात करें की तुव भाजू भाय वाला और आपको बतादे कि विशेष बाग वल गठित करने वाला देश का पहला राज जिकाउन था वो करणाटक को मलय का देश भी कहते हैं और नागर होल राष्ट्यूर्द द्यान नागर होल नेशनल पर कहा है करणाटक में और दोस्तों एक कोश्चन पूछा थे तुंग भद्रा पर्योजना कहा इस्थिते तो यह स्थिते करनाटक में तुंग भद्रा नदी पर ठीक है तो तेलंगाना और करनाटक के मद्धे से तुंग भद्रा पर्योजना और मालप्रफा पर्योजना दूस्तों इस्थिते मालप्रफा नदी पर करनाटक में ठीक है इस दोस्तों वहीं बात करें चिन्नाई तो चिन्नाई तमिलाडु की राजधानी है ठीक है और आपको बता दीक प्राथमिक विद्याले में दो पहार भोजन इसकी वारम करने वाला पहला राज जिकाउन था वो था तमिलाडु और बात करें शूचना का अधिकार लागू होने स पालनी स्वामी ठीक है और जो भारत का सबसे लंबा समुद्र बीच है वह मैरीना वीच चन्नाई ठीक भारत का सबसे लंबा बीच जो दोस्तों वह है मैरीना वीच जो की चन्नाई में सीत है भारत का केंदरी चमड़ा उनसंदान संस्तान कहा है चन्नाई में यह कोश्चन अक करती है और यहां पर करनाटक का बता है करनाटक को प्रसीद लोक नित्य वो है यक्षगान ठीक है तो याद रखिएगा वह दोस्तों बात करें लखनों कि यूपी की राजधानी ये लखनों यूपी जो तो जनसंख्या के अधार भारत का सबसे बड़ा राज्य है बरतमान सी है योगी आदितनाज जी आप सब को पता है ठीक और आगरा में इस्तित है ताज महल जो को आप सक पता है लेकिन ताज महल के वास्तुकार कौन थे उस्ताद एहमद लाहोरी ठीक है बात करें भोपाल की तो एंपी की राजधानी है भोपाल वरतमान में जो गवर्नर है मुह होती इंपोर्टेंट है और अनंदी वेन पटेल वरतमान में मतब्रेश के साथ साथ जो तो 36 गड़की राज्यपाल है ठीक है उनको अतरिक प्रभार मिला है क्योंकि अभी हाली में बल्रामदास जी टंडर्म का पत्पे रहते वह निधान हो गया था तो हाली में आईशमान को लिंग की मिल लागी मात 30 रुपए की बुक है आप उस बुक को जरूर पर्शेच कर लें काफी इंपोर्टेंट है एक्जाम रिवीजन के हिसाप से ठीक है काफी कम टाइम ही तो रिवीजन के लिए बहुत इंपोर्टेंट बुक है और यदि आपको बुक में किसे ने जीता दोस्तों हाली में यूशोपन कि इस ने जीते लिय का सिरेना नाओमी उसाका और शाका के और शयापन के पहल में बिलियम और इम गए आपको बदा दिक और शो का ने पहलेशी ब्रेंट इसस ये महिला हो सथbor्वार्थ श्भा और की उस्रापन की से रियन हु दो सीधे सेटों पर हराया है उन्होंने अपनी जवर्जस्त गती और कुरूर बेसलाइन के इस्तेमाल कर केवल 33 मिनट में सेट को समाप्त कर दिया है तो हाली में यूए शोपन खिता कुछ ने जित रिया है जापानी जो महिले नाओमी उशाका से रेने विलियम्स को राकर ठ के अमताब चौधरी को एक जनबर 2019 से तीन वर्स के अब्दी के लिए बैंग का प्रवन नेशक और CEO निउक्त किया गया है यानि MD और Chief Executive Officer आपको बता देक जो बरतमान में स्री अमताब चौधरी है वो HDFC Standard Life Insurance Company के MD और CEO है जो 31 December 2018 को शिखा सर्मा पत छोड़ने के भाद भारत तीसरे बड़े नीजी छेत्र के बैंग का प्रवार समभालेंगे ठीक है और दोस्तों बात करें हाँ पर 16 बैंग की तो मुख्याल है इसका मुंबई में और अरतमान में जो एक्सिज बैंग की CEO और प्रवन नेशक के वह सिखा सर्मा को ने सिखा सर्मा और दोस्तों आपको तो 1920 में तीन प्रेसिडेंसी बैंकों बैंका बंगाल बैंका बंबई और बैंका मद्रास को मिला कर इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापन के की थी जिसका राश्टी करण एक जुलाई निश्चो पच्पन को किया गया था और राश्टी करण के बाद इसे State Bank of India के ना 1294 को ठीक है और आपको बता दे कि पहला भारती बैंक जो पूर्ट भारती पूंजी से प्रारम किया था वो था पी अन्वी तो एक्सार एक्जामें पूछा आता है ठीक है तो एक्सीस बैंक के नए CEO की रूम में गिशिन उतकिया गया है इसका राइट एंसर है आपसाने अ अब देख लेते हैं आज का सवाल जिसका एंसर को कमेंट बॉक्स में लिखना है बहुत कम लोग कमेंट करें प्लीज ज्यादा ज्यादा लोग कमेंट करें आज लगवक्त तीन से चारहजार इस्टूजन कमेंट करेंगे ठीक है अब आज कोशन सितमर 1218 में क्रिकेट की दि लिप ट्रॉफिक इस्टीम ने जीती है तो आपके पास ऑप्सन दे रहे तो आपने कल की वीडियो देखी तो आपको नोट्स मिलती रहे और पीडिया फाइल के लिए आप टेलिग्राम चैनल पर जोईन कर सकते हैं वहाँ पे आपको सापताही का और मंतली जो पीडिया फा वीडियो को डिस्क्रिस्प्टन वाक्स में मिल जाएगी ठीक है तो इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा और दोस्तों प्लीज कमेंट करके कमेंट जरूर करिएगा साथ ही साथ पूरी डिटेल के साथ लिखिएगा दिलिप ट्रॉफी के बारे में क्रिकेट के बारे में बताता हूं और वीडियो में ठीक है तो आपका दिन शूब और सुस्त रही है बेस्त रही है मस्त रही है अपने माता पिता का नाम रोशन करिए जै हिंद मंदे मात्राम